विकी को हमेशा किस्मत ने उसकी मैनत से ज्यादा दिया। पैदा हुआ एक बड़े घर में मुँ में चांदी की चम्मच लेकर और शादी विकी एक उससे भी बड़े घर में सोने की चम्मच मुँ में लेकर। उसे मेहनत करने का शौक नहीं था, एक शौक था, वो भी घटिया शायरी करने का, उसकी हर बात शायराना ही होती थी, जैसे कि एक दिन, दूर से देखा तो चांद पे दाग था, पास से देखा, साबुन का छाग था, ठोको ताली! अरे, ऐसी शायरी करोगे तो ताली तो पता नहीं, कोई तुमको ही ठोक देगा? शायरी वो बिल्ली है, जो किसी का भी रास्ता रोक दे, और क्या मैं किल हूँ, जो कोई मुझे ठोक दे? मुझे तो आपसे बात ही नहीं करनी? मैं निकला था गाड़ी लेके, लेकिन दोड़ के जा रहा हूँ, मेरी शायरी कोई नहीं सुनता, मैं घर छोड़ के जा रहा हूँ तीरे बोलिये जी, मम्मी पापा को पता चल जाएगा, तो तुमको सच में तुम्हारे माई के भेज देंगे सस्ते साबुन से मेरी कॉलर चमकी नहीं, सच में चला जाओंगा, मेरी बात कोई धंकी नहीं अगर शायरी ही सुनानी है तो सुनाओ, लेकिन कोई काम धंधा भी तो करो, मेरे पिताजी के पास बहुत पैसा है, तो घर जमाई बनके खा रहे हो, और कल जा रहे हो ना अपने माई के, तो आज ही चले जाओ मेरी बला से हमें तो अपनों ने लूटा, गैरों में कहां दम था, हमें अरे चुप हो जाओ, तुमको मिर्जा गालिप की कसम, अरे जाना है तो जाओ लेकिन पहले मेरे ममी पापा से मिल कर जाओ, पना वो क्या सोचेंगे लेकिन विकी अकेले ही अपनी काल लेकर अपने माई के, यानि की अपने खुद के घर पहुँच जाता है अरे बेटा, तु अचानक, बहु कैसी है? अरे मा, बहु तो बिलकुल बदल गई है, मुर्गी हाथ से निकल गई है अरे क्या हुआ बेटा, उसकी आती नहीं है, मेरी जाती नहीं है मैं करता हूँ शायरी, उसे भाती नहीं है मेरे पास उसका फोन आया था बेटा, सही कह रही है वो तुमको काम करना चाहिए, तभी तो इज़त मिलेगी घर जमाई बनके सास सुर के पैसो पर कब तक एश उड़ाते रहोगे मेरी जिन्दगी में हर तरफ से उंगली हो रही है फोन पर मेरी चुगली हो रही है आरे चुगली नहीं कर रही थी बहू, वो तेरा भला चाहती है बेटा सूखे हुए कपड़े को भी गीला कह रहे हैं लोग चुगली करने को मेरा भला कह रहे हैं लोग ठोको ताली ये सुनके मा अपने हाद से अपना सर पीट लेती है अरे मा ताली की जग़ मा था क्यो ठोक रही हो बेटा, तूना, आराम कर, तेरे पिताजी भी आने वाले है, खाना लगा देती हूँ विकी अपने घर भी दिन भर टीवी देखता है तरह तरह का खाना खाता है दोपहर तक सोता है, चाई पीता है, वीडियो गेम खेलता है बस काम करने नहीं जाता घर में नौकर चाकर है, तो विस्तर से हिलने तक की ज़रूरत नहीं पड़ती कई बार तू विकी अपने नौकरों को बिठा कर शायरी सुनाता रहता कब जाओगे बेटा? अरे कैसी बात कर रहे हैं डाडी, क्या आप मेरे फादर रही? आप मुझे भगाना चाते हैं, क्या ये मेरा घर नहीं? आरा नहीं बेटा, तुमारा ही घर है हम तो चाते थे के तुम यहीं रहो और मेरा काम आगे बढ़ाओ लेकिन तुम ही चले गए घर जमाई बनने अरे महनत तो गधे भी करते हैं मैं अच्छी किस्मत लेके पैदा हुआ हूँ मैं घर जमाई हूँ ससुराल का फूल गेंदा हुआ हूँ ठोको ताली! पिता जी और मा सच में ताली बजा देते हैं ऐसा पहली बार होता है जब विकी की शायरी पर किसी ने ताली बजाई हो अरे आप लोग सच में ताली बजा रहे हैं? हाँ हाँ बेटा तुम्हारे ससुर का फोन आया था बोला जब तक घर जमाई जी कोई काम ना करने लगे हमारे यहां मत भेजना अब तू तो काम करने से रहा और तुझे रहना भी है हमारे घर में ही करेगा भी शायरी ही और बार बार ठोको ताली ठोको ताली बोलेगा तो आदत डाल ही लेते हैं ताली ठोकने की विकी उसी वक्त खड़ा होता है और बहुत गुसे में सीधे ससुराल के लिए निकल जाता है फिर से आ गए? लेकिन सुमन को देखते ही विकी पिघल जाता है सुमन, I'm sorry, आज से न मैं सिर्फ शायरी ही नहीं, बलकि काम भी करूँगा तुम अपने आफिस में बात कर लेना, कोई भी मैनत का काम कर लूँगा मैं घर जमाए बनके रहूँगा, लेकिन काम करूँगा और इज़द से रहूँगा मतलब सिर्फ तुम नहीं आए हो, तुम्हारे साथ तुम्हें अकल भी आ गई है मैं अपने कार खाने का मैनेजर बनाता हूँ तुमको, कल से मेरे साथ चलना वहाँ थैंक यू, थैंक यू सासूर जी थैंक यू से काम नहीं चलेगा, एक शायरी सुनानी पड़ेगी है, है, जरूर, जरूर सासूर के पास पैसा होते भी, मेहनत जिसको भाई है वही सच्चा दामाद है, वही अच्छा घर जमाई है ठोको ताली सब विकी किशारी पर ताली ठोक देते हैं शिक्षा, जब किस्मत आपको बहुत सारा दे दे तो उसकी कदर करनी चाहिए और मेहनत करना कभी नहीं भूलना चाहिए